Hello everyone, welcome to this channel. I am CS Ritu. Video में बात करेंगे Vedanta लिमिटेड के शेयर के बारे में। Vedanta लिमिटेड का शेयर लास्ट थ्री सेशन से बढ़ रहा है। आज इस शेयर ने 286 के लेवल पे क्लोजिंग दी है। तो क्या अब ये तेजी Vedanta लिमिटेड के शेयर में बरकरार रहेगी? Vedanta से रिलेटेड लेटेस्ट अपडेट क्या है? कब Vedanta का नेक्स्ट dividend आ सकता है, ये जानेंगे हम इस वीडियो में। सो बिना किसी देरी के वीडियो को स्टार्ट करते हैं। Vedanta से रिलेटेड एक लेटेस्ट अपडेट ये है कि कंपनी के बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स की मीटिंग है फ्राइडे 12 मई 2023 को, और इस मीटिंग में कंपनी के फाइनेंशियल रिजल्ट्स अप्रूव होंगे fourth quarter and year ended March 31 2023 के। Results normally Vedanta limited market hours के बाद ही डिस्क्लोज करता है। Vedanta लिमिटेड के रिजल्ट्स की अर्निंग कॉन्फ्रेंस कॉल कंपनी ने शेड्यूल करी है 12 मई 2023 को 5 टू 6 पीएम के बीच में। सो इससे पहले कंपनी के फाइनेंशियल रिजल्ट्स आ जाएंगे, ऐसी एक्सपेक्टेशन है। अगर आप रिजल्ट का डिटेल एनालिसिस देखना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। इस शेयर को हम रेगुलरली कवर करते हैं, बट आज हमने आरवीएनएल पे भी एक लेटेस्ट वीडियो अपने चैनल पे डाला है, उस वीडियो को भी आप देख सकते हैं, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। Vedanta के शेयर में तेजी आई है जब से कंपनी ने स्टॉक एक्सचेंज को ये इन्फॉर्म किया है कि कंपनी की holding company Vedanta resources limited की सब्सिडरीज ने अराउंड 800 मिलियन डॉलर के डेट की रीपेमेंट की है और कंपनी के प्लेज्ड शेयर को रिलीज कराया है। कंपनी ने स्टैंडर्ड चार्टर्ड बैंक से लोन लिया था और इसके लिए उन्होंने Vedanta लिमिटेड के शेयर को प्लेज किया था। इन प्लेज्ड शेयर को कंपनी ने अब रिलीज करा लिया है। अर्लियर प्रमोटर की 68% का स्टेक Vedanta लिमिटेड में पूरा का पूरा प्लेज्ड था, अब ये प्लेज 0% रह गया है। प्रमोटर की होल्डिंग जरा भी प्लेज्ड नहीं है। इसी न्यूज़ के आने के बाद शेयर में लगातार तेजी हमें देखने को मिल रही है। टेक्निकल चार्ट पे लास्ट वीडियो में मैंने आपको बताया था कि 285 से ऊपर अगर ये स्टॉक क्लोजिंग देता है तो ये स्टॉक तेजी दिखा सकता है। Vedanta के टेक्निकल चार्ट अगर हम देखें तो टेक्निकल चार्ट पे क्लियरली दिख रहा है कि Vedanta के केस में ब्रेकआउट आ चुका है। शेयर ने इस रेजिस्टेंस को ब्रेक कर दिया है और अब शेयर के लिए ये रेजिस्टेंस का लेवल सपोर्ट का काम करेगा। अब मेरे हिसाब से इस शेयर में तेजी हमें देखने को मिल सकती है। ये मेरा व्यू है, ये कोई बाय एंड सेल के रिकमेंडेशन नहीं है। आपको अपने रिसर्च भी करनी है, उसी के बाद किसी स्टॉक में इन्वेस्टमेंट करनी है। एंड Vedanta के इन्वेस्टर्स dividend से रिलेटेड अपडेट का भी वेट कर रहे हैं, बट अभी dividend से रिलेटेड कोई भी अपडेट Vedanta लिमिटेड में नहीं आया है। लास्ट फाइनेंशियल ईयर में Vedanta लिमिटेड ने पहला dividend मई के मंथ में डिक्लेयर किया था। सो इस बार भी एक्सपेक्टेशन है मई के मंथ में Vedanta की तरफ से कोई dividend आ सकता है। जैसे ही कोई dividend Vedanta की तरफ से आएगा, चाहे वो इंटरिम dividend हो या फिर वो फाइनल dividend हो फॉर द फाइनेंशियल ईयर 22-23, हम आपको अपडेट कर देंगे। आप चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। सो आज के वीडियो में इतना ही। वीडियो अगर अच्छा लगा हो तो प्लीज़ वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करिए ताकि ये वीडियो ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुंच सके एंड चैनल को सब्सक्राइब करिए। Thank you for watching.